जैसे कि हम सभी को ही पता है कि अब सबके टेंथ और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स ओवर हो चुके हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे और उनके पेरेंट्स भी हैं जो कि काफ़ी परेशान हो रहे हैं कि कहाँ एडमिशन दिलाएं, कौन से course में एडमिशन दिलाएं, कौन सा course ऐसा है जिसमें एडमिशन लेने से बाद में हमारे बच्चे का future अच्छा होगा। तो आज की वीडियो इसी बारे में होने वाली है। देखिए, सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बोलना चाहूँगी कि पहले का टाइम अलग था और अब का टाइम अलग है। पहले के टाइम में ये हुआ करता था कि सिर्फ बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज में एडमिशन लेने से बहुत अच्छी जॉब वगैरह मिल जाया करती थी या जो भी व्हाटएवर। लेकिन आज का टाइम ऐसा है कि और मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को, ऐसे पेरेंट्स में भी, ऐसे पेरेंट्स को देखा है, इवन अपनी ही फैमिली में, not in immediate family obviously, दूर की फैमिली में मैंने देखा है कि वो अपने बच्चों से नहीं पूछते कि उनको क्या करना है। वो क्या करते हैं, वो ये बता देते हैं हाँ तुम्हें ये करना है, तुम्हें ये बनना है। उसके बाद जब वो नहीं बन पाते और फेल हो जाते हैं तो फिर, तो फिर वो सोचते हैं कि हाँ हमने गलत डिसीजन ले लिया, हमें इससे पूछना चाहिए था कि इसे क्या बन, इसे क्या बनना है। तो मैं जितने भी पेरेंट्स अगर कोई देख रहे हैं मेरी इस वीडियो को, तो मैं ये बोलूँगी कि अगर आपके बच्चे ने ट्वेल्थ कर लिया है तो पहले आप उससे पूछिए कि उसे क्या करना है, उसे क्या बनना है, क्या उसे आ, हाँ पढ़ना इम्पॉर्टेंट है, नो डाउट, ग्रेजुएशन तो उसे, मैं ये नहीं बोलूँगी कि सब कुछ छोड़ छाड़ के आपको यूट्यूब स्टार्ट कर देना है या कुछ और स्टार्ट कर देना है, नो ऑब्वियसली not, क्योंकि मैंने खुद ने ग्रेजुएशन करा है और उसके बाद ही, उसके बाद मैं ये सब चीज़ें स्टार्ट कर रही हूँ, ठीक है। तो पहले मैं आपसे ये बोलूँगी कि आप अपने बच्चे से खुद पूछिए कि उसे क्या करना है, उसे क्या बनना है, उसे किस चीज़ में इंटरेस्ट है, उसे course को, कुछ कौन से course में जाना है, रादर देन आप उसे बताएं कि तुम ये करो, तुम वो करो, तुम वो करो। हाँ, एक चीज़ यहाँ पे इस बात को ज़रूर कंसिडर करेंगे कि आ, बहुत सारे बच्चे भी ऐसे होते हैं, जब मैं इलेवेंथ में थी, even when I was in eighth, तो मुझे एट्थ से पता था कि मुझे क्या करना है, क्या बनना है। लेकिन हर बच्चा ऐसा नहीं होता कि उसे पता हो, उसे इतनी समझ हो कि वो क्या करना चाहता है, क्या बनना चाहता है, ठीक है। तो ये ज़रूर है कि अगर आपके बच्चे को सच में कुछ पता ही नहीं है कि उसे क्या करना है, क्या बनना है, तो आपको जो सही लग रहा है उसके लिए, जिसमें उसका future दिख रहा है, उसे वही course कराएं, उसे वही डिग्री दिलाएं। लेकिन उससे पहले आप अपना जो, क्योंकि ट्वेल्थ जब हम पास करते हैं तो हम अठारह उन्नीस साल के तो हो ही चुके होते हैं, तो मेरे हिसाब से उस लेवल तक हमारा माइंड डेवलप हो चुका होता है कि हमें पता होता है कि हमें किस चीज़ में इंटरेस्ट है, क्या हमारे अंदर टैलेंट है, हमें कौन सा course करना चाहिए। तो आप पहले अपने बच्चे से पूछिए, जानिए कि वो क्या करना चाहता है, वो क्या बनना चाहता है। हो सकता है कि आप, क्योंकि हमारे जो पेरेंट्स हैं वो दूसरी जनरेशन के हैं, आज की जनरेशन कुछ अलग है, उन चीज़ों के बारे में जानिए। और जब आपको लगे कि उसको नहीं पता है कि उसे क्या करना है, तो आपको जो बेस्ट लगे वो आप उसको बताएं, ठीक है। So that's it for today's video. I hope you guys are doing well. Till then, stay tuned on my channel.